मान लीजिए आप एक ऐसे परिवार में रहते हैं जहाँ सभी को आइसक्रीम पसंद है। एक दिन आप काम से थक हार के घर पहुँचते हैं, देखते हैं कि घर में कोई नहीं है, लेकिन फ्रिज में आइसक्रीम पड़ी हुई है। आपको लगता है कि वो आप ही के लिए है। आप खुश हो जाते हैं, रिलैक्स होके इत्मीनान से बैठ के आइसक्रीम खाना शुरू करते हैं कि तभी सारे घर वाले वहाँ पे आ जाते हैं और आपकी तरफ इस तरह देखने लगते हैं जैसे आपने कोई चोरी की हो, और आप भी कुछ इस तरह सकुचाने लगते हैं जैसे आप खुद को भी चोरी करता हुआ मान रहे हो। एक जना बोलता है, ये आइसक्रीम मेरी थी, आपने इसे खा ली। पिछली बार भी आपने मेरी आइसक्रीम खा ली थी। आप हमेशा ऐसा करते हैं, अपना भी खा जाते हैं, दूसरों का भी चट कर जाते हैं। और आप हड़बड़ा के बोलते हैं, नहीं नहीं, पिछली बार मैंने नहीं ली थी, गॉड प्रॉमिस मैंने नहीं ली थी आइसक्रीम पिछली बार। लेकिन आपकी बात कोई नहीं मानता। उन्हें लगता है कि जब जब फ्रिज से आइसक्रीम गायब होती है, हमेशा आप ही ने उसे चट किया होता है। अब घर में जब भी खाने की कोई चीज़ गायब होगी, सबसे पहले आप पे संदेह किया जाएगा। मिट्ठू तोता हरी मिर्च चुरा के उड़ जाएगा, लेकिन डाउट आप पे किया जाएगा। सच्ची बोलो, तुम्हें ने खाई ना? बोल बोल के आपके जीवन को नर्क बना दिया जाएगा। आप अपना नर्क खुद बनाएं या ना बनाएं, लेकिन दूसरे लोग ज़रूर आपके लिए एक नर्क बनाते हैं। इसीलिए सार्त्र ने कहा था, हेल इज़ अदर पीपल, दूसरे लोग हमारा नर्क हैं। ये सार्त्र की सबसे मशहूर लाइंस में से एक है। छोटी सी लाइन, दिखने पढ़ने में साधारण लेकिन बहुत गहरी लाइन। सार्त्र की philosophy का एक पूरा हिस्सा इसी लाइन पे टिका हुआ है। क्या है इस लाइन का अर्थ, और क्या सच में सार्त्र ने इसे उसी तरह कहा था जिस तरह से दुनिया इसे समझती है? अपने वादे के मुताबिक मैं सार्त्र पे एक नया एपिसोड लेकर आया हूं ताकि उनकी गंभीर और कठिन philosophy पर थोड़ी सी रोशनी डाली जा सके, उन्हें थोड़ा और सरल तरीके से समझा जा सके, क्योंकि सार्त्र के ऊपर प्रकाश डालने का अर्थ है अपनी आत्मा के एक टुकड़े को प्रकाशित करना। हेल इज़ अदर पीपल, दूसरे लोग हमारा नर्क हैं। सबसे पहली बात यह कि सार्त्र ने ये बात किसी दार्शनिक सिद्धांत की तरह नहीं कही थी। ये उनके एक नाटक का एक साधारण सा डायलॉग है, और अगर आप उस नाटक को रॉ में पढ़ेंगे तो शायद इस डायलॉग की तरफ आपका ध्यान भी नहीं जाएगा, लेकिन जैसे ही इस डायलॉग को, इस पंक्ति को निकाल के अलग से रख दिया जाता है, इसके पीछे अर्थ की पूरी एक परत नजर आने लगती है।
हेल इज़ अदर पीपल, कितना अजीब सा वाक्य है। हम जो कि भारतीय संस्कृति में रचे बसे और डूबे हुए लोग हैं, हम लोगों के गले से ये वाक्य ठीक से उतरता नहीं है, क्योंकि हम तो सदियों से ये मानते आ रहे हैं कि अहम ब्रह्मास्मि तत्वमसि, यानी मैं ब्रह्म हूं तो तुम भी मुझसे अलग नहीं हो, तुम भी ब्रह्म हो, तत्वमसि। सेल्फ भी देव है, अदर भी देव है, तो सब कुछ देव ही देव होना चाहिए, ये नर्क कहाँ से आ गया? यानी मैं भी अपने लिए नर्क हूं, तुम भी मेरे लिए नर्क हो, सब कुछ नर्क ही नर्क है। क्या सच में ऐसा है? क्या है ना, सार्त्र के इस बात को आमतौर पे आधा समझा जाता है, लेकिन अगर हम थोड़ा सा उदार होके सोचें तो इसे पूरा समझ लेंगे और तब लगेगा कि हाँ, सार्त्र ने सौ फीसदी सही बात कही थी। इसी एक बात के दो पहलू हैं और मैं दोनों पहलू बताऊंगा, लेकिन उससे पहले वो संदर्भ जानते हैं कि सबसे पहले सार्त्र ने ये बात हेल इज़ अदर पीपल कहाँ कही थी, किस किताब में कही थी। सार्त्र ने ये बात अपने नाटक नो एग्जिट में एक चरित्र के मुंह से कहलवाई है। क्या है वो नाटक? नो एग्जिट। एक बड़ा कमरा है जिसमें तीन लोगों को हमेशा हमेशा के लिए कैद कर दिया जाता है। एस्टेल नाम की औरत जिसने अपने बच्चे की हत्या की थी, इनेज नाम की औरत जिसने भी प्यार में एक अपराध किया था, और तीसरे सज्जन है मिस्टर गार्सिन जो कि पहले सेना में थे। तीनों उस कमरे से बाहर नहीं निकल सकते और उस कमरे की खासियत या बुराई ये है कि उसमें एक भी आईना नहीं है, कांच का कोई भी टुकड़ा नहीं है, ऐसी कोई भी चीज़ नहीं जिसमें वे लोग अपना प्रतिबिंब देख सकें। उन्हें कभी पता ही नहीं चलता कि उनका चेहरा कैसा हो रहा है। अपने चेहरे पर सुंदरता या कुरूपता के बारे में हर बात को जानने के लिए वे दूसरे के फीडबैक पर निर्भर करते हैं। जैसे नाटक में एक दृश्य है कि एस्टेल अपने चेहरे पे लिपस्टिक लगाना चाहती है, लेकिन वो लगा नहीं पा रही है, तो वो इनेज से पूछती है कि मुझे बताओ मैं कैसी लग रही हूँ, यहाँ ज़्यादा हो रहा है, यहाँ कम हो रहा है। इनेज समलैंगिक है, वो एस्टेल को पसंद करती है, इसलिए उसके बारे में अच्छा अच्छा बोलती है, लेकिन वो मिस्टर गार्सिन को कम पसंद करती है तो उसके बारे में हमेशा उल्टा उल्टा बोलती है। उसे कायर समझती है क्योंकि मिस्टर गार्सिन को सेना से निकाल दिया गया था। इसी बीच मिस्टर गार्सिन को एक मौका मिलता है कि वो कमरे से भाग जाएं।
खुद को आज़ाद कर लें। लेकिन मिस्टर गार्सिन उस मौके को हाथ से जाने देते हैं, क्योंकि अगर वो कमरे से भागे तो इनेज उसे ज़िंदगी भर कायर मानेगी। इसीलिए मिस्टर गार्सिन उस कमरे में टिके रहते हैं, हालात से लड़ाई करते हुए दिखते हैं। दूसरी तरफ एस्टेल मिस्टर गार्सिन को पसंद करती है। वो रंग बिरंगे कपड़े पहन के उन्हें लुभाती है, रुझाती है और अंत में सीधे सीधे प्रणय निवेदन कर देती है। वो चाहती है कि मिस्टर गार्सिन की नज़र में मैं हमेशा प्यारी बनी रहूं, जबकि मिस्टर गार्सिन उसे बिल्कुल पसंद नहीं करते। देखिए, कमरे में सिर्फ तीन लोग हैं, लेकिन तीनों की मुख्य चिंता क्या है कि दूसरे की नज़र में मैं अच्छा बना रहूं, दूसरे की नज़र में मैं अच्छी बनी रहूं। मिस्टर गार्सिन चाहते हैं कि इनेज उनके बारे में अच्छा अच्छा सोचे, उन्हें किसी भी कीमत पे कायर न समझे। एस्टेल चाहती है कि मिस्टर गार्सिन उसके बारे में अच्छा सोचें, उसे उपेक्षित करना बंद कर दें और उससे प्यार करने लग जाएं। इनेज चाहती है कि एस्टेल उसके बारे में अच्छा सोचे, क्योंकि उसे मिस्टर गार्सिन से नहीं एस्टेल से प्यार चाहिए। वो पूरी मेहनत उस दूसरी औरत का अटेंशन पाने के लिए लगाती है। और तीनों ने इस कारण एक दूसरे की जिंदगी को नर्क बना रखा है। तीनों एक दूसरे को तरह तरह से मानसिक यातनाएं देते हैं। इनमें कोई भी खुश नहीं है। दूसरे की नज़र में अच्छा बने रहने का अरमान ही हमारे लिए नर्क समान हालात बना देता है। ऐसे ही किसी मौके पर मिस्टर गार्सिन कहते हैं, हेल इज़ अदर पीपल. ये जो दूसरे लोग हैं ना, यही हमारा नर्क है। यही जीवन की सच्चाई है। इसी को सार्त्र ने लिखा है। बिना आईने वाला वो कमरा सिर्फ कमरा नहीं है, बल्कि वो हमारी पूरी दुनिया है। इस दुनिया में चेहरा देखने के लिए आईना तो होता है, लेकिन अपना व्यक्तित्व जानने के लिए कोई आईना नहीं होता। हमें दूसरों के फीडबैक पे निर्भर करना पड़ता है। अगर किसी ने आपको अच्छा बोल दिया तो आप खुश हो जाएंगे, किसी ने बुरा बोल दिया तो दुखी हो जाएंगे। आप अंदर से अच्छे हैं या बुरे हैं, इस बात पर आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। दूसरे आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, इसे आप महत्वपूर्ण मानते हैं। और दूसरा, वो आपकी इस इच्छा के साथ खिलवाड़ करता है। अगर वो आपको पसंद करता है तो आपकी बुरी बात को भी अच्छा अच्छा कहेगा, और अगर वो आपको नापसंद करता है तो आपकी अच्छी बात को भी वो बुरा बुरा कहेगा।
जिंदगी में हम यही तो करते हैं। एक स्टूडेंट है, वो मार परेशान है कि उसे टीचर की नज़र में अच्छे बने रहना है। एक टीचर है, उसे स्टूडेंट्स की नज़र में अच्छा बने रहना है। हम लोग खुद को अपनी नहीं बल्कि दूसरों की नज़र से देखते हैं, और दूसरों की नज़र अच्छी है या बुरी यह हम कैसे तय कर सकते हैं। लेकिन चिंता हम इसी बात की करते हैं कि दूसरों की नज़र को अच्छा बना दें। हम पूरी कोशिश करते हैं कि उसकी नज़र में अच्छे बने रहें, पर उस कोशिश का कोई अर्थ नहीं, क्योंकि सामने वाले की नज़र पे आपका कोई नियंत्रण नहीं होता। वो नज़र आज नहीं तो कल बदलना तय है। यदि दूसरों द्वारा मान्यता प्राप्त करने से आप खुश होते हैं तो यकीन जानिएगा कि दूसरों द्वारा खारिज किए जाने पर आप बेहद दुखी हो जाएंगे। अफसोस की बात यह है कि हम एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जहां दिन रात हमें दूसरे लोग जज करते हैं। दफ्तर में बॉस जज करता है, घर में घर वाले जज करते हैं, मोहल्ले में पड़ोसी जज करते हैं, तो सड़क पे अनजान लोग, क्लब में यार दोस्त तो जैसे डबल डबल जज करते हैं। तो हम एक तरह से माने तो अपना नर्क अपने साथ साथ लेके चलते हैं, क्योंकि हेल इज़ अदर पीपल और हम हर समय अदर पीपल से मान्यता प्राप्त करने के लिए अभिशप्त हैं। तो क्या इससे कोई छुटकारा संभव है? नहीं, इससे कोई छुटकारा नहीं, क्योंकि अगर हेल इज़ अदर पीपल तो हेवन टू इज़ अदर पीपल. जी हाँ, ये भी उतना ही सच है। सार्त्र ने ये हेल वाली बात किसी सिद्धांत की तरह तो नहीं कही थी, लेकिन वो एक सिद्धांत जैसी बन गई। तब एक बार एक रेडियो इंटरव्यू में सार्त्र से पूछा गया कि क्या सच में आप ऐसा ही मानते हैं, हेल इज़ अदर पीपल? तब सार्त्र ने कहा था, अगर अदर पीपल चाहे कि वह आपके लिए एक नर्क बनाना चाहता है तो वह बना देगा, और अगर न चाहे तो नहीं बनाएगा। सार्त्र की ये बात भी उतनी ही गहरी है। इसे समझने के लिए चीज़ों को अपसाइड डाउन यानी थोड़ा उल्टा कर देना चाहिए। अब चलिए उसी आरंभिक दृश्य में लौट चलते हैं जहां से हमने इस एपिसोड की शुरुआत की थी। समझिए, आप आइसक्रीम निकाल के अकेले खा रहे थे, स्वाद ले लेके खा रहे थे, उसी समय घर के बाकी लोग आ गए और आपको रंगे हाथों पकड़ने के बाद बोले, हमें बहुत खुशी हुई कि तुमने ये आइसक्रीम खाई, हम सबने अपनी अपनी खा ली थी, ये तुम्हारे लिए बचा के रखी थी और जानो बहुत प्रयासों के बाद बचाई है क्योंकि बचने वाली थी नहीं। और हाँ, कल हम तुम्हारे लिए नए फ्लेवर वाली आइसक्रीम लेकर आएंगे, तुम उसको भी खाना जब दफ्तर से लौटना, इसी तरह आराम से इत्मीनान से रिलैक्स होके खाना। जब वो ऐसा बोलेंगे तो जो आपके आसपास का हेल है वो हेवन में कन्वर्ट होने लगेगा।
हेल इज़ अदर पीपल की जगह आपको हेवन इज़ अदर पीपल महसूस होने लगेगा। जब सामने वाला आपके प्रति प्यार जताएगा तो एक हेवन भी बन सकता है। तो जनाबे आली, किस्सा कोताह ये कि दूसरे इंसान की आंख एक प्रोजेक्टर है जिसमें से हमारी छवि प्रोजेक्ट होती है। वो छवि कैसी होगी ये उस प्रोजेक्टर पर निर्भर करता है और ये इसी पर निर्भर करेगा कि हमारा नर्क और हमारे स्वर्ग की अवधारणा कैसी है। तो दोस्तों, बताएं मुझे कैसा लगा आज का ये विशेष एपिसोड philosophy पर। सार्त्र पे अभी और वीडियो आएंगे क्योंकि उनके अभी ऐसे कई कॉन्सेप्ट हैं जिन्हें समझना ज़रूरी है। इसी के साथ मैं ये भी बताता चलूं कि मैं दुनिया की अलग-अलग philosophy को टुकड़ों टुकड़ों में टच करूंगा, उन्हें सरल बनाते हुए, रोज़मर्रा की भाषा में एक्सप्लेन करते हुए कुछ नए एपिसोड्स लेकर आऊँगा। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो आप ऑलरेडी जानते हैं कि आपको क्या करना है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक देख लीजिएगा। मुझसे जुड़े रहिए, आपकी मोहब्बत सिर आंखों पे। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक philosophy जिंदाबाद।